Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
Radio Khanchi 90.4 FM, हम सबका रेडियो। मैं doctor Madhuri Rajak, associate professor, Hindi विभाग, रांची विमेंस कॉलेज, रांची। आज मैं स्नातकोत्तर तृतीय सेमेस्टर के पाठ्यक्रम में शामिल साकेत महाकाव्य के महाकाव्यत्व के ऊपर पुनः अपने विचार व्यक्त करने के लिए उपस्थित हुई हूँ। द्विवेदी युग के रचनाकारों में मैथिली शरण गुप्त का विशेष महत्व है। हिंदी साहित्य में काव्य के अनेक रूप हैं, जिनमें प्रबंध काव्य, खंड काव्य, महाकाव्य, गीति काव्य, मुक्तक काव्य आदि का अलग अलग महत्व है। साहित्य की प्रमुख रचनाओं का अध्ययन इसी आधार पर किया जाता है। काव्य रूप की दृष्टि से साकेत एक प्रबंध काव्य है, जिसमें विचार, भाषा और शैली शिल्पगत नवीन प्रयोग गुप्त जी ने किया है। इसलिए इसे कोई महाकाव्य, कोई खंड काव्य, कोई एकार्थक काव्य कहता है। आकार की दृष्टि से साकेत को मूलतः महाकाव्य कहना ही उचित होगा, क्योंकि महाकाव्य के सभी लक्षण इसमें स्पष्टतया दृष्टिगोचर होते हैं। साकेत के महाकाव्यत्व के ऊपर विचार व्यक्त करते हुए मैं ये कहना चाहती हूँ कि महाकाव्य की परिभाषा के बारे में प्राचीन एवं नईन नवीन साहित्याचार्यों की विचार सारणी में मतैक्य का अभाव है। किसी ने महाकाव्य के लिए कथा तत्व को तो किसी ने विराट चारित्रिक गरिमा को महाकाव्यत्व का आधार माना है। इस मत विषमता के कारण यह निर्णय करना कठिन है कि कौन सी कलाकृति महाकाव्य है, कौन सी नहीं। डॉक्टर शंभुनाथ सिंह ने पृथ्वीराज रासो, पद्मावत, अल्लाहखंड, रामचरितमानस और कामायनी जैसे केवल पाँच ग्रंथों को महाकाव्य माना है। डॉक्टर गोविंद राम शर्मा ने हिंदी के आधुनिक महाकाव्य नामक शोध प्रबंध में इन पाँचों के अतिरिक्त प्रिय प्रवास, साकेत, कृष्णायन, वैदेही वनवास, साकेत संत को भी महाकाव्य की संज्ञा दी है। महाकाव्य की परिभाषा काव्यशास्त्र में इस प्रकार से दिया गया है। महाकाव्य वह बृहद काव्य रूप है जिसमें काव्यकार विस्तृत कथानक, गरिमावान पात्र सृष्टि, उत्कृष्ट रचना शिल्प और महत्व उद्देश्य के माध्यम से युग जीवन की समग्रा समग्रता को प्रतिफलित करता है।
भारतीय एवं पाश्चात्य मान्यताओं के आधार पर साकेत के महाकाव्यत्व के विभिन्न आधार माने गए हैं। इन्हीं आधारों को दृष्टिगत करते हुए मैं साकेत के महाकाव्यत्व पर अपने विचार व्यक्त करती हूँ। इनमें से पहला आधार है लोक विस्तृत कथा। महाकाव्य की कथा वस्तु के प्रेरक स्रोत के रूप में इतिहास, पुराण अथवा तत्कालीन परिस्थितियों एवं कवि कल्पना आदि होती है। हिंदी के अधिकांश महाकाव्यों की कथाओं का संकलन पुराणों की कथाओं से किया गया है। साकेत के वस्तु विन्यास का आधार लोक प्रसिद्ध राम कथा है। साकेत से पूर्व संस्कृत, प्राकृत, अपभ्रंश में राम कथा लिखे गए। इस परंपरा में हिंदी के कवि कुल शिरोमणि तुलसी द्वारा रचित रामचरितमानस तथा रीतिकालीन कवि केशवदास द्वारा रामचंद्रिका जैसे गौरवपूर्ण ग्रंथों का सृजन इसका प्रमाण है। साकेत के कवि की महानता इसलिए अधिक है क्योंकि इसमें राम के प्रख्यात चरित्र को अपनाकर भी रचनाकार ने अपनी मौलिक सूझबूझ और काव्य कौशल से उसमें नवीन मौलिक प्रसंगों की उद्भावना करके उसे चिरकालिक रूप दिया है। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने रविन्द्रनाथ टैगोर की काव्येर उपेक्षिता से प्रभावित होकर कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता शीर्षक निबंध लिखा था, जो साकेत की मूल प्रेरक पृष्ठभूमि रही है। ऐसे भी कवि मैथिली शरण गुप्त वैष्णव मत को मानने वाले होने के कारण राम के लोकोपकारी व्यक्तित्व के पूरक रहे हैं और इसकी उन्होंने पूजा भी की है। उन्होंने परंपरावश राम कथा को आधार बनाते हुए अनेक मौलिक प्रसंगों की उद्भावना से उर्मिला के व्यक्तित्व को उभार कर महाकाव्य की सार्थकता को फलीभूत करने का प्रयास किया है। साकेतकार ने साकेत में जिन मौलिक उद्भावनाओं को सफलतापूर्वक व्यक्त किया है, वे हैं महाकाव्य की रचना का प्रारंभ, नाटकीय एवं नवीन होना, उर्मिला एवं लक्ष्मण का प्रेमाख्यान, कैकेयी का मनोवैज्ञानिकता के आधार पर चरित्र चित्रण, नवम सर्ग में उर्मिला का विरह वर्णन, हनुमान को संजीवनी बूटी का भरत के पास से मिलना तथा वशिष्ठ जी के द्वारा योग दृष्टि से साकेत वासियों को राम रावण युद्ध का दर्शन करवाना। इसके अलावा इस कृति में अनेक भावपूर्ण एवं मर्मस्पर्शी स्थल भी दृष्टिगोचर होते हैं। यथा उर्मिला लक्ष्मण का प्रेम संवाद, हास परिहास का शिष्ट रूप, कैकई मंथरा संवाद में स्त्रियोचित ईर्ष्या, दशरथ मरण, भरत का पश्चाताप, चित्रकूट प्रसंग एवं वहाँ पर कैकई का हृदय परिवर्तन, उर्मिला विरह एवं साकेत वासियों का रणोद्धृत होना। इस प्रकार कवि मैथिली शरण गुप्त ने प्राचीन राम कथा को युगानुकूल प्रश्नों के अनुसार ढालकर जो चिर नवीन रूप दिया है, वह उनकी अन्यतम then है। महाकाव्यत्व का दूसरा आधार है साकेत में पात्र सृष्टि। साकेत चरित प्रधान महाकाव्य है। इसमें राम कथा के पौराणिक एवं ऐतिहासिक पात्रों को मानवीय रूप में प्रस्तुत किया गया है। साकेत के अंतर्गत राम कथा के सभी विशिष्ट पात्र आ गए हैं, जिसमें उर्मिला, लक्ष्मण, राम, सीता, कैकई, भरत, सुमित्रा, कौशल्या, दशरथ, हनुमान आदि उल्लेखनीय हैं। उर्मिला के चरित्र को ध्यान में रखकर रची गई साकेत की उर्मिला दिव्य गुण संपन्न, विधि के हाथों ढली कला शिल्पी की कला है। नवयौवना एवं नवविवाहिता उर्मिला का हृदय साकेत के प्रथम सर्ग में दाम्पत्य सुख से आह्लादित दिखाई देता है, तो नवम सर्ग में ठीक इसके विपरीत विरह का जलजात बन गया है। परंतु सभी विपरीत परिस्थितियों में भी उसने असीम धैर्य, कर्तव्य पालन एवं कुलीनता का परिचय देकर भारतीय संस्कृति के गौरव की रक्षा की है। एक ओर जहां वह रूप सौंदर्य की प्रतिभा प्रतिमा है, तो दूसरी ओर स्वदेश प्रेम, आत्म सम्मान, साहस, शौर्य उसके व्यक्तित्व में चार चांद लगा देते हैं। एक विरहिणी होकर भी वह कर्तव्यनिष्ठ और संयमशील बनकर जीवन की विविधताओं और विविध बाधाओं का सामना करने में सक्षम रही है। इस प्रकार उर्मिला साकेत की अद्भुत चरित्र सृष्टि है। चूँकि साकेत नायिका प्रधान काव्य है, अतः नायकत्व पद की अधिकारी होने का गौरव भी इसी नारी रत्न को जाता है। लक्ष्मण का चरित्र स्नेह, भक्तिभाव, साहस, वीरत्व, शौर्य, संयम जैसे गुणों का भंडार है। साकेत के राम परंपरावादी राम की तरह आदर्शवादी पात्र हैं। वे माता पिता के आज्ञापालक, सम विषम परिस्थितियों में स्थिर प्रज्ञ, शक्ति और तेज के अनंत भंडार हैं। साकेत में कैकई और सीता के चरित्रों में नवोन्मेषशालिनी प्रतिभा से परिस्थिति के अनुसार परिवर्तन लाकर उन्हें नवीन रूप में प्रस्तुत किया है। यहाँ गुप्त जी की प्रतिभा, मौलिकता और काव्यात्मक सूझबूझ के रूप में उल्लेखनीय है। इस प्रकार गुप्त जी के चरित्रांकन का आधार यथार्थ भावभूमि है, पर उसका झुकाव आदर्श की ओर है। प्रायः सभी चरित्र रामकथा के अनुसार पूर्व निर्धारित हैं, परंतु कवि मैथिली शरण गुप्त ने उन्हें युग चेतना एवं सांस्कृतिक बोध के संदर्भ में रखकर नवीन रूप दिया है। महाकाव्यत्व का तीसरा आधार है साकेत में प्रकृति वर्णन। महाकाव्य के रूप विधायक तत्वों के अनुसार साकेत में प्रकृति चित्रण का सुंदर निर्वाह है। इस महाकाव्य में प्रकृति चित्रण प्रसंगानुकूल आलंबन, उद्दीपन, संवेदनात्मक मानवीकरण आदि सभी रूपों में द्रष्टव्य है। प्रथम सर्ग में साकेत नगरी का अष्टम सर्ग में मूंदे अनंत ने नयन धार वह झांकी कहकर चित्रकूट के संश्लिष्ट रूप का अंकन तथा नवम सर्ग में ग्रीष्म, वर्षा, शरद, हेमंत, शिशिर, वसंत आदि ऋतुओं का मनोरम अंकन आलंबन के रूप में प्रकृति के उदाहरण हैं। नवम सर्ग में प्रकृति का उद्दीपक के रूप में चित्रण हुआ है। उर्मिला अपनी स्थिति पर खेद व्यक्त करती हुई कहती है, कहती मैं चातकी फिर बोल, कहती मैं चातकी फिर बोल, ये खारी आंसू की बूंदे दे सकती यदि मोल। प्रकृति का संवेदनात्मक रूप में प्रकटीकरण निम्न पंक्तियों में दृष्टिगोचर होता है। वह कोयल जो कूक रही थी आज हुक भरती है। इसके अलावा चित्रकूट में सीता का सौंदर्य निरूपण करते हुए प्रकृति का आलंकारिक चित्रण किया गया है। प्रकृति के मानवीकरण के अनेक उदाहरण सर्वत्र दृष्टिगोचर होते हैं। उदाहरण के लिए, सखी नील नभस्सर में उतरा, यह हंस आहा तरता तरता। इस प्रकार साकेत में प्रकृति चित्रण परंपरागत एवं रूढ़िवादी अधिक है, मौलिक और नवीन बहुत कम, परंतु प्रकृति चित्रण का सुंदर रूप साकेत में दिखाई पड़ता है। महाकाव्यत्व का चौथा आधार है रस वर्णन। अन्य महाकाव्यों की तरह साकेत में भी मुख्य रस के अलावा अन्य रस का वर्णन मिलता है। साकेत का अंगी रस या मुख्य रस करुण रस है। नवम सर्ग में इस रस का प्रयोग बहुतायत से हुआ है। उर्मिला का विरह वर्णन कहीं कहीं अत्यंत करुण बन पड़ा है। उदाहरण के लिए, करुणे क्यों रोती है, करुणे क्यों रोती है, उत्तर में और अधिक तू रोई, मेरी विभूति है जो उसको नवभूति क्यों कहे कोई।
राजा दशरथ की मृत्यु के अवसर पर भी करुण रस साकार हो उठा है। श्रृंगार रस के दोनों पक्ष का प्रयोग साकेत में हुआ है। प्रथम सर्ग में संयोग पक्ष एवं नवम सर्ग में श्रृंगार के वियोग पक्ष का वर्णन मिलता है। इन रसों के अतिरिक्त वीर रस, रौद्र रस, हास्य, अद्भुत रसों की निष्पत्ति भी प्रसंगानुकूल हुई है। महाकाव्यत्व का पांचवा आधार है विरह वर्णन। साकेत का नवम सर्ग इसका प्राण तत्व है। इस सर्ग में उर्मिला की वेदना साकार हो उठी है और साकार रूप से प्रतिबिंबित भी होती है। प्रथम सर्ग में हास परिहास, अष्टम सर्ग में चित्रकूट वर्णन की गंभीरता और नवम सर्ग में उर्मिला का विरह वर्णन तथा करुणा और वेदना का भाव दृष्टिगोचर होता है। नवम सर्ग के गीतों में विरहनी उर्मिला के हृदय की उदात्त भावनाएं दिखाई पड़ती है। उदाहरण स्वरूप विरह के ताप से, से तप्त उर्मिला कहती है, मेरी छाती दलक रही है, मानस शफरी ललक रही है। विरह की मारी उर्मिला के को फूल भी भार स्वरूप लगते हैं और वह कह उठती है, मुझे फूल मत मारो, मैं अबला बाला वियोगिनी, कुछ तो दया विचारो। इसके अलावा वेदने तू भी भली बनी, विरह संग अभिसार भी, दोनों ओर प्रेम पलता है आदि विरह और प्रेम के उदाहरण हैं। विरहनी की महानता वहाँ सिद्ध होती है जहाँ वह विरह को ईश्वरीय देन मानते हुए अंगीकार करती है। सिर माथे तेरा यह दान, हे मेरे प्रेरक भगवान। विरह वर्णन में षड ऋतु वर्णन, दश दिशाएं आदि आदि का वर्णन परंपरा रूप में हुआ है, परंतु कहीं-कहीं नवीनता भी है। इसका महा इस महाकाव्य का छठा आधार तत्व है चिरकाल अपेक्षित भाषा का प्रयोग। मैथिली शरण गुप्त ने साकेत में आधुनिक खड़ी बोली को भाषा के रूप में अपनाया है। इस खड़ी बोली को कवि ने अपनी सतत साधना एवं नवीन प्रयोगों द्वारा परिष्कृत किया है। यद्यपि द्विवेदी जी के द्वारा निर्धारित रूपरेखा को ही कवि ने अपनाया है, परंतु उसी भाषा को उत्कर्षमय रूप देकर उन्होंने अपनी काव्यात्मक प्रतिभा का परिचय दिया है। भाषा में सजीवता उत्पन्न करने के लिए मुहावरे एवं लोकोक्तियों का प्रयोग भी जत्र तत्र किया गया है। साकेत की भाषा में लाक्षणिकता, उत्कृष्ट शब्द योजना आदि का यथा योग्य प्रयोग किया गया है। संवादात्मक प्रणाली द्वारा भी शैली में प्रवाह एवं गांधीर्य का समावेश हुआ है। साकेत के संवाद चुटीले, संक्षिप्त, मार्मिक, रसात्मक, सजीव एवं प्रभावकारी बन पड़े हैं।
साकेत में संस्कृत भाषा, प्रांतीय भाषा एवं ब्रज भाषा का प्रयोग भी मिलता है। कुछ शब्द गुप्त जी के अपने गढ़े हुए हैं। साकेत महाकाव्य के महाकाव्यत्व का सातवां आधार है अलंकार एवं छंद विधान। महाकाव्य साकेत में अलंकार योजना सहज एवं स्वाभाविक है। अलंकार के प्रयोग के कारण साकेत की महिमा में वृद्धि भी हुई है। साकेत में अनुप्रास, रूपक, उपमा, श्लेष, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति, अर्थांतर न्यास, निदर्शना आदि अलंकारों का प्रयोग अधिक मात्रा में हुआ है। अलंकारों के कुछ उदाहरण द्रष्टव्य हैं। पहला उदाहरण जैसे सखी नील नभस्सर में उतरा, यह हंस आहा तरता तरता, तथा उस रुदन्नी विरहनी के रुदन रस के लेप में, ये दोनों रूपक अलंकार के सुंदर उदाहरण हैं। इसके अलावा निरख सखी ये खंजन आए तथा वेदने तू भी भली बनी में उपमा अलंकार आदि का प्रयोग सुंदर बन, सुंदर बन पड़ा है। साकेत का छंद विधान भी बड़ा ही सुंदर है। महाकाव्य में लक्षणानुसार इसके प्रत्येक सर्ग में एक प्रमुख छंद का निर्वाह है और छंद की समाप्ति पर छंद परिवर्तन भी किया गया है। प्रथम सर्ग के प्रथम सर्ग में पीयूष वर्ष, द्वितीय में श्रृंगार, तृतीय में सुमेरु, चतुर्थ सर्ग में हाकली, पंचम में तिलोन की, षष्ठम में पादाकुलक नामक छंदों का प्रयोग द्रष्टव्य है। नवम सर्ग में दोहा, सोरठा, कवित्त, सवैया जैसे छंद के साथ साथ संस्कृत के मंदाक्रांता, वसंत तिलका, शिखरिणी, द्रुत विलंबित आदि छंदों का प्रयोग भी किया गया है। महाकाव्यत्व के आधार में आठवां आधार है नामकरण। महाकाव्य के संपूर्ण घटनाओं का केंद्र स्थल अयोध्या अर्थात साकेत है। प्रथम सर्ग से लेकर सप्तम सर्ग तक की संपूर्ण घटनाएं यथा उर्मिला लक्ष्मण का सुखमय दाम्पत्य जीवन, कैकेयी की वर याचना, वनगमन, दशरथ मरण, भरत का साकेत में आगमन, ये सारी घटनाएं यहीं घटित होती है, अर्थात साकेत यानी अयोध्या में। यद्यपि इसके पश्चात की घटनास्थली चित्रकूट को भी बनाया गया है, परंतु संप्रति साकेत समाज वही है सारा कहकर कवि ने वन में भी साकेत की कल्पना कर डाली है। नवम सर्ग में उर्मिला का विरह वर्णन है, जो इस महाकाव्य की जान है। इसका वर्णन स्थल भी साकेत ही है। अतः साकेत एक पौराणिक नाम है तथा राम की जन्मभूमि या लक्ष्मण प्रिया की ससुराल होने के कारण इस महाकाव्य का नाम साकेत उपयुक्त जान पड़ता है। यदि कवि इसका नामकरण उर्मिला उत्ताप देते तो भारतीय जीवन की संपूर्णता एवं समग्रता को उसमें समेट पाना संभव न होता। अतः कवि ने इसका नामकरण साकेत देकर रामचरित के साथ साथ उर्मिला के विरह को भी स्वर दे दिया है। इस महाकाव्य की प्रमुख पात्रा उर्मिला है। वैदेही वनवास की जानकी, यशोधरा की गोपा, कामायनी की श्रद्धा, नूरजहां की नूरजहां के तरह की तरह ही साकेत की उर्मिला भी इसकी नायिका है। नवम सर्ग में उर्मिला की विरह व्यथा का वर्णन करते हुए कवि मन भाव विभोर हो जाता है। नौवां आधार है इस महाकाव्य का सर्ग योजना। महाकाव्य के लक्षणानुसार साकेत में बारह सर्गों का विधान है। प्रत्येक सर्ग के प्रारंभ में नाम स्मरण एवं स्तवन है। यद्यपि कथानक की योजना के कारण कहीं-कहीं कथा क्रम में व्यवधान आ गया है और इस कारण किसी किसी सर्ग का आकार अनावश्यक रूप से बढ़ गया है, जैसे नवम सर्ग। इसके, इसमें उर्मिला के विरह वर्णन को इतना बढ़ा दिया गया है कि कथा क्रम कभी-कभी टूटा सा लगने लगता है। साथ ही कहीं-कहीं कथानक में ऐसे विषयों का समावेश हो गया है जिसका संकेत मात्र ही पर्याप्त था। इस प्रकार यद्यपि साकेत में कामायनी जैसी प्रौढ़ अनुभूति, सशक्त रचना एवं अभिव्यंजना कौशल द्रष्टव्य नहीं होता, तथापि द्विवेदी युगीन उपदेशात्मक एवं नीतिपरक रचनाओं के युग में भारतीय जीवन की समग्रता तथा गांधीवादी आदर्शों का निरूपण करने के कारण यह रचना निश्चित रूप में महाकाव्य कहलाने की अधिकारिणी है। अपनी, अपने विशिष्ट गुणों एवं महाकाव्य के सभी लक्षणों को धारण करने के कारण इसे उत्तम महाकाव्य की संज्ञा दी जा सकती है। धन्यवाद।